असलाम वीकूम सब कैसे हैं उमीद करते हैं सब हर्यसे होंगे आज हम बनाएंगे फेसबैक टाइटनिंग का और इसके लिए हमें चाहिए दही थोड़ा सा लेंगे हम शहद और यह मैंने लिया है गोंद कतीरा जिसमें आप घर्मियों में कोई भी ड्रिंक बनाते हैं उसके का नामात है और यह नेक्स में आपको बताऊंगी इसका इसके द्रिंक बनाना भी और थोड़ा सा मदें अंडा अंडे की सफेदी लेंगे तो इसको पहले हम घुन कतीरे को अच्छे तरीके से पीसेंगे कि देखें इसको हम पीस लेंगे इसको हमें बिल्कुल बारीक पौडर बना लेने हैं और हम पौडर बना लें इसका अब इसे पीस लेंगे हम बिल्कुल बारीक पौडर बनाने हमने बिल्कुल बिल्कुल बनाना इसका अब को मैं बताती हूं हमें क्या करना है चमच से हम इस पौने में डालते जाएंगे बारीक पौडर बनाने हैं इसके पर हमने ऐसे चान लेना है जो हमारा पौडर होगा वह बीच में चला जाएगा जो दर्दर होगा वह ऐसे बीच में रह जाएगा यह दिखिए फिर पीस लेंगे अएसे हम सारा इसको पीस लेंगे इसका पौडर बना लिया है कि इसी पौडर में हम मिक्स करेंगे अंडे की स्वेधी एक ही चमच चाहिए उसके बाद हमने दो चमच दहीं के आड़ किये अंडे चमच चाहिए इसको हम करेंगे मिक्स करेंगे बना लिए वो इसके बार डाप इसमें बिसन भी डाल सकते हैं यह आप्शनाल है बिसन हमारा पेस्ट अच्छी से त्यार हो गया है इसके ही हम करेंगे स्क्रब इसका हमने स्क्रब करने पांच से छे मिनट के लिए हमने स्क्रब करना है ऐसे हम मुपे करेंगे इसके बाहर हमें टिशू से साब कर लेंगे रिजल्ट आपके सामने हैं यह देखें पहले हमने स्क्रब करना है इस पेस्ट का पिर हमने इसी पर अप्लाई करना है और यह स्क्रब कर सकते हैं यह टाइट हो जाएगा वाश कैसे करना है आपको मैं बताती हूं फिर यह पंद्रा से बीस मिनिट तक सूँ जाएगा अपने इसको वाश ठंडे पानी से करना है पर बरफ वाले पानी से अब इतना भी सको बरदाश कर सकें और यह दिखेंगें स्किन टाइट होना शुरू हो गई है उसके बद हमने इसको डायरेक वाश नहीं करना पानी से हलका हलका हमने मुपे आपने कैसे लगाना है वैसे ही आपने लगा के इसको फिर ठंडे पानी से हम टावल को डिबो के और मुपे रख देंगे 5-10 मिनट के लिए ठंडे ठंडे टावल को अपने उठाना नहीं है इस टावल को अब हम हाथ दोलेंगे इसको अब यह दे सकते हैं रजाए और मुपे गातरिया अपने बाते नहीं करने यह बोलना है यह है अच्छा अलक्स वीडियो में फिर मिलेंगे अपने के लिए लाह अफिर